एक होती है टप्पू सेना और दूसरी है ये सोनू सेना।
Agora এখানে।
आज मैं तेरा थोबड़ा खाएगा रे। रे बाबा रुक जा, मेरे को पी पी करने दे, पूरी रात कमरे में बंद था मैं। मैं है ना बना रहा हूँ कोल्ड कॉफ़ी। सो अभी मैंने इसमें डाला है छो तीन छोटी चम्मच चीनी, दस रुपये वाला वेनिला आइसक्रीम, दस वाला दूध का पैकेट और दो तीन चम्मच छोटी चम्मच कॉफ़ी और क्या डाला मैंने इसमें, बस अभी तो इतना ही डाला और थोड़ा सा पानी डाला है। और अभी बस मैं इसमें ये ऐड करूँगा, एक कप केक है वो, और बस फिर हम इसको मिक्स करेंगे, देखते हैं कैसा बनता है। ओके, सो रेडी हो गया है, चलिए सर्व कर लेते हैं और फिर एंजॉय करते हैं। मैंने जो ऑर्डर की थी ना कोल्ड कॉफ़ी, उससे हज़ार गुना अच्छी बनी है। हे गाइस, सो आज मैं आपको एक छोटी सी चीज़ सिखाने वाला हूँ जो मैं रेगुलरली करता हूँ अपने टी शर्ट्स के साथ, जो समर जब आता है ना तब के लिए। सो, आज हम क्या करेंगे, पता है जिम में लड़के पहनते हैं यहाँ पर टैंक टी शर्ट वैसा टाइप का। सो, वो एक्चुअली अगर आप लेने जाओ तो बहुत महंगा होता है, बट अगर आपके पास कोई घर में पुराना टी शर्ट है सो मैं आपको सिखाऊंगा कि उसको कैसे कट करके वो बनाना है। अभी दो तरीके से होता है, एक नेक टाइट वाला होता है और एक नेक लूज़ वाला होता है। तो हम जो करने वाले हैं वो नेक लूज़ वाला करने वाले हैं, ठीक है। और मेरे पास एक संडे मार्केट का पुराना टी शर्ट है। सो मैं आपको सिम बहुत सिंपल प्रोसेस है, आपको कुछ आता हो ना आता हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक अच्छा सीजर होना चाहिए, एक पेन होनी चाहिए या कुछ भी मार्क करने के लिए ना, चौक भी चलता है, मतलब वैसा। सो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। और मेरे बाल थोड़े इग्नोर कीजिएगा, अभी मैं नहा के आया हूँ तो गीले हैं। संडे मार्केट से मैंने ख़रीदा था, मार्वल कॉमिक का ओरिजिनल टी शर्ट है। आ, इसका साइज़ है ना मेरे ख्याल से एक्सेल है, बट ये है ना मेरे को थोड़ा सा हाइट में छोटा पड़ रहा था और यहाँ से है ना थोड़ा सा ये चेस्ट यहाँ से टाइट पड़ रहा था। सो ये मैंने कुछ चालीस रुपए में ख़रीदा था। सो ये एवेंजर का टी शर्ट है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। सो आज हम इसको कट करेंगे, अब समर आ रहे हैं तो समर में पहनने के लिए, एंड ऑल्सो इसको शर्ट के नीचे आप पहन सकते हो वगैरह वगैरह। सो चलिए मैं आपको बताता हूँ प्रोसेस क्या रहेगा। तो सबसे पहले यहाँ से आपको मार्क करना है लाइन और यहाँ तक। अभी मैंने कैमरा हाथ में पकड़ा हुआ है तो मैं कर नहीं पाऊंगा। सो दो सेकंड दीजिए, मैं कुछ एडजस्टमेंट करता हूँ। ओके, सो मैं एक तरह से नूबी हूँ, ऐसा ही समझ लो। सो हम यहाँ से शुरू करते हैं, ठीक है? यहाँ से थोड़ा सा वो देते डीप ओके तो यहाँ से ऐसा आप मार्क करते जाओ। एक इसकी लाइन में ही चलने का बट खुला रखने का हल्का सा बस, ठीक है? और ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि सर्कल बनाना है या नहीं बनाना है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बस you should have a proper clean line ठीक है? और होपफुली दोनों साइड आपको मैच करना है मतलब। ठीक है? तो ये एक साइड हमने कर दिया है, अब हम दूसरी साइड करते हैं, ठीक है? पहले इसको ढंग से वो कर लेने का, अच्छे से सेट कर लेने का। और गाइज़ मैं जब से ये टी शर्ट लाया हूँ तो उसके बाद मैंने सिर्फ़ एक बार ही पहना है, एक या दो बार ही पहना है, क्योंकि ये मेरे को थोड़ा टाइट पड़ता था और अनकंफर्टेबल पड़ता था और हल्का सा इसका मटेरियल मोटा है ना, सो वैसा। तो मतलब आपके घर में ऐसे पचास टी शर्ट होंगे, आपके बड़े भाई के, छोटे भाई के, कोई भी मतलब समझ लो ना। अब यहाँ पर हमने कितना, एक दो उंगली जितना गैप छोड़ा है तो यहाँ पर एक मार्क कर लो, ठीक है। फिर यहाँ पर हमने दो उंगली जितना छोड़ा है तो यहाँ पर एक मार्क कर लो। और एक बात मैं बता देता हूँ सो एक बात मैं और बता देता हूँ कि सारे टी शर्ट्स दोनों साइड से हर बार सेम नहीं होते मतलब उनमें थोड़ा बहुत फ़र्क होता है, सो थोड़ा बहुत तो रहेगा ही रहेगा। और वैसे भी हम प्रो नहीं है जो मैंने अभी बोला आपको, ठीक है। और मेरे से मेरे को मार्कर चाहिए था बट मार्कर मिला नहीं, सो मैंने कहा चलो अब पेन ही जिंदाबाद है अपनी, ठीक है। सो इस तरह से कुछ आप लाइन कर लीजिए, दूसरी लाइन के साथ मैच होना चाहिए। हाँ ये मेरा कुत्ता आ गया है, पता नहीं उसको अलग ही दादागिरी है उसकी। हाँ अच्छे से मार्क कर लीजिए ताकि आपको जब काट रहे हो ना तब आपको लाइन मिल जाए, गलत लाइन ना काट दो, क्योंकि मेरे साथ ऐसा हुआ हुआ है, एक दो टी शर्ट मेरे ख़राब हुए हैं, बट एक दो टी शर्ट में मैंने बहुत बढ़िया वाला काम भी किया हुआ है, जिसकी वजह से वो टी शर्ट एकदम बोले तो ढिंचैक बन गए हैं। हाँ आज भी हीना पहनती है वो टी शर्ट, क्योंकि मैं तो बहुत बड़ा हो गया हूँ साइज में, ऑल द वे। अब आपको एक अच्छी सी बढ़िया सी सीजर लेनी है, अगर घटिया सीजर लोगे ना तो मैं बता रहा हूँ सब कुछ गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। अब हम कटिंग में एक्सपर्ट नहीं है, बट यहाँ से स्टार्ट करने का, ठीक है, हल्का सा कट मारने का और दोनों चीज दोनों साइड साथ में पकड़ के करने की, ताकि आसान रहे, ठीक है। धीरे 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 लाइंस को टच करा के ट्राई करो, ठीक है, धीरे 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 आगे बढ़ते जाओ। मेरे को पता है सब लोग यहाँ पर एक्सपर्ट नहीं होंगे, बट अगर आप ट्राई करोगे तो हो जाएगा, क्योंकि मैं भी ये पहली दूसरी तीसरी बारी कर रहा हूँ। आई लव दिस ट्रिक. मैं लाइक uh, मतलब क्या बोले, मतलब जब हम मुंबई में रहते थे तब यार हमारे पास इतना पैसा नहीं होता था कि हम बड़े बड़े टी शर्ट लेके आए या फिर वैसा सब। तो हम वहाँ पर है ना सस्ते सस्ते टी शर्ट आते थे, फिर जब वो छोटे पड़ने लगे या घर के फट जाए या कुछ भी हो जाए तो हम ऐसा कुछ जुगाड़ कर लेते थे, ठीक है। अब यहाँ वाला जो पार्ट है ना वो थोड़ा ट्रिकी होता है, क्योंकि यहाँ पर ये मोटा होता है ना, इसलिए तो इसको अच्छे से पकड़े और अच्छे से एक शॉट में काटे, देखिए ऐसे।
तो ये हमारा एक साइड बढ़िया तरीके से कट गया है। ये आपके घर में का, काम आ जाता है कुछ भी मतलब बोले तो साफ सफाई के वगैरह। अब चले बारी है दूसरी साइड की काटने की। अब दूसरी साइड के लिए चलिए अच्छे से पहले सेट कर लीजिए, खींच लीजिए ताकि कुछ गड़बड़ी ना रहे। और सेम प्रोसेस वापस से करनी है, ठीक है। इसमें कुछ नया नहीं है। अब मेरे को थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है काटने में, क्योंकि गाइज मैं है ना हूँ लेफ्ट, मेरे को मतलब वो एक हाथ से एक सीजर पकड़ना आता है, ठीक है। अब बारी है सबसे ट्रिकीएस्ट पार्ट की, वो है गला, ठीक है। आप चाहे तो इसको इसी तरह पहन सकते हैं। बाय द वे एक चीज बताता हूँ, मैं बताना भूल गया, अगर आपको कोई टी शर्ट छोटा पड़ रहा है ना, उसमें अगर ये करेंगे ना फिर भी ये काम करेगा। सो, अब मैंने क्या डिसाइड किया है गाइज कि मैं बनाऊंगा वी शेप में नेक, ठीक है। मुझे वी शेप की नेक चाहिए। सो, पहले हम सबसे पहला काम करेंगे वी शेप करने के लिए। सबसे पहले हम ये वाला जो गोल हिस्सा है ना, ये वाला, हाँ वो काट डालेंगे। तो पहले हमको हमारा वी मार्क करना है कि हमारा वी कहाँ पर आएगा। तो इसमें एक बात चीज ध्यान रखने के पीछे वाला हिस्सा फिर हम वी में नहीं काटेंगे, पीछे वाला हिस्सा हम राउंड काटेंगे। सो, पहले सबसे पहले ये राउंड मार्क कर लेते हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमारे पास यहाँ पर ये कटिंग है ही। सो, यहाँ पर से इसको वी मार्क है, ऑलरेडी अपना राउंड शेप है, तो उसको फॉलो करते करते लाइन बना लो बढ़िया सी, ठीक है। I am not the expert पर ठीक है, हाँ लाइन तो अच्छी बन गई है मेरी, ठीक है। यप, लाइन बन गई है। फिर पहले ये बार काटेंगे हम, फिर वो काटेंगे वैसा। और अब यहाँ पर वी बनाना है अपने को, ठीक है। सो होपफुली एक हाथ से बना रहा हूँ तो अच्छा बन जाए। हाँ हाँ, I guess this is the right V जो हमको चाहिए, ठीक है। सो ये ड्रॉ कर लिया है मैंने। चलिए अब कटिंग की प्रोसेस शुरू करते हैं। मोटा है तो यहाँ थोड़ा ध्यान से काटने का। अब हमको ये फॉलो करना है मेनली, ठीक है। ध्यान रखें कि नीचे वाला हिस्सा ही कटे, ऊपर वाला हिस्सा ना कटे। अब काटने की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आगे दिखेगी वो है वी कटिंग, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये नेक की लाइन पकड़े, ठीक है। तो यहाँ पर एक हल्का सा वो कटिंग मारा है मैंने। अब यहाँ से मैं इस नेक की लाइन को पकड़ते हुए चलूँगा। हाँ, अपने को मेन गोल रहेगा वो वी पकड़ना। क-, यहाँ से हमने थोड़ा एक जॉइंट काट लिया अच्छे से, ठीक है। अब यहाँ पर भी हम ऐसा ही करेंगे, पहले इसको पकड़ेंगे। ओह God, we did it good. अब यहाँ से इसको हल्का सा ऐसा वो कर लो, गाइस ये हो गया है। अब मैं आपको ये सीधा करके दिखाता हूँ कि कैसा हुआ है। ये देखिए, ये हमारा रेडी हो गया है। अगर हम चाहते, मेरे पास अगर अच्छी बॉडी होती तो मैं इसको और थोड़ा डीप करता, मतलब वी जो है ना इसका वो और डीप करता। बट अगर आपको वी नहीं करना है, आपको सर्कल करना है, तो आप इसी सर्कल के अकॉर्डिंग भी काट सकते हो। पर मुझे वी का शौक है, सो मैं वो करता हूँ। अब मैं ये पहन के दिखाता हूँ आपको T shirt. So guys finally ये कट हो चुका है और कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया वो आ गया है, ठीक है। और फिटिंग वाइज भी एकदम बढ़िया सा है, ठीक है। मैं अभी थोड़ा मोटा हूँ इसलिए वैसा लग रहा है, but other than that it's looking nice and well cut, ठीक है। पहली बार ढंग से कट गया है मेरे से। आप बाहर जा रहे हैं कहीं और अगर आपको शर्ट डाल के निकलना है सो उसके लिए भी बेटर है, नॉट बैड, मतलब अच्छा लग रहा है वैसा। सो या मेरे को कमेंट में बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये हैक, DIY जो भी बोले इसको। ओके, सो अभी हीना मेरे लिए इडली बना रही है। आज सुबह से कुछ खाया नहीं है ढंग का, मतलब सुबह नाश्ता किया था वही, उसके बाद भूख लगी थी बहुत ज़्यादा। तो बस अभी हीना का लेक्चर चल रहा है, हीना अपना लेक्चर ले रही है यहाँ पर, और साथ ही साथ मेरे लिए बैटर जो बोलते हैं ना उसका, वो लगा के रेडी कर दिया है। तो इडली और चटनी खाएंगे हम मज़े से। फाइनली एक साल के बाद मैंडलोरियन का सीजन वन आ गया है, थर्ड सीजन थ्री आ गया है। इडली रेडी हो चुकी है, अब खाते हैं मैंडलोरियन देखते देखते।
Pieces of wood in this tag. You can see we have three pieces of wood here with Bucephalandra, and I think this tag is slightly.
You deserve to know the truth.
I know this sounds crazy, okay? But I'm pretty sure he got away with 400 million in gold. We're gonna be filthy rich, man. You guys ready to jack some up?
You kids don't think you're the only ones after the royal.
सो अभी सबसे पहले हमने कुकुम्बर मास्क लगाया था, उससे पहले मैंने मुंह पे अपना अच्छे से वॉश किया था, उसके बाद कुकुम्बर मास्क लगाया था। उसके बाद उसको 20 मिनट रखने के बाद ये है, अ, सीसी क्रीम, अ, जिसका लेबल अभी निकल गया है, गार्नियर का विटामिन सी का क्रीम है।
गार्नियर से विटामिन सी
इससे अभी पूरा हीना ने मेरे को फेस पे मसाज करके दिया प्रॉपरली। अब इसको मॉर्निंग में धो डालने का। सो, इससे फेस को डी टैनिंग, मतलब विटामिन्स, प्रोटीन्स जो भी चाहिए फेस को, वो थोड़ा बहुत लिफ्ट अप होता है। ये हाँ, एक तरह से डिटॉक्स हो जाता है, ठीक है।
एक तरह से डिटॉक्स हो जाता है।
अभी आप लोगों को फ़र्क नहीं दिखेगा, दो तीन दिन के बाद इसका वो निखर के आता है थोड़ा बहुत वैसा, क्योंकि हमारी बॉडी बहुत कचरा लेती है तो थोड़ा बहुत ज़रूरी होता है। और पहले तुम्हारा भाई ये सब करता नहीं था, पर अब तुम्हारा भाई ये सब कर रहा है, क्योंकि कैमरे में कभी-कभी अच्छा भी दिखना पड़ता है, और जो दिखता है वो बिकता है, राइट।